नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे PCR Open Interest और PCR Volume के विषय में। दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करें उससे पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपका एक सब्सक्राइब हमारे लिए मोटिवेशन का काम करता है, और वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों, अब हम समझते हैं PCR Open Interest क्या होता है और इसको देखने से हमें option trading में क्या फायदा मिलता है। दोस्तों, PCR Open Interest का मतलब होता है Put Call Ratio का open interest. PCR open interest की मदद से हमें यह पता चलता है कि मार्केट अभी अप ट्रेंड में है या डाउन ट्रेंड में, या मार्केट ओवरबोट है या ओवरसोल्ड है, या फिर मार्केट साइडवेज है। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि PCR Open Interest का कैलकुलेशन फॉर्मूला क्या होता है। दोस्तों, PCR Open Interest की वैल्यू निकालने के लिए आपको ऑप्शन चेन में से total put open interest divided by total call open interest और जो वैल्यू आपके सामने आएगी वो होगी PCR Open Interest की करंट वैल्यू। तो चलिए अब ऑप्शन चेन में हम कॉल और पुट ऑप्शंस की टोटल open interest की वैल्यू से PCR Open Interest की वैल्यू निकाल कर देखते हैं। तो जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं कि पुट साइड में टोटल open interest नौ लाख सैंतीस हजार तीन सौ तीस है और कॉल साइड में टोटल open interest सात लाख पिचासी हजार नौ सौ तिरानवे है। तो अब हम टोटल Put Open Interest जो है नौ लाख सैंतीस हजार तीन सौ तीस divided by total call open interest जो है सात लाख पिचासी हजार नौ सौ तिरानवे, तो हमारे सामने इसकी वैल्यू निकल कर आती है वन पॉइंट वन नाइन। दोस्तों, ध्यान रहे कि PCR Open Interest की यह वैल्यू लगातार बदलती रहती है और हमें इस तरह इसका कैलकुलेशन करने की भी कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यह आजकल हमारे ट्रेडिंग ऐप में ऑटोमेटिक ही हो जाती है। मैंने तो बस आपको समझाने के लिए यहाँ पर यह कैलकुलेशन करके दिखाया है। तो अब जो PCR Open Interest की ये जो वैल्यू निकल कर आई है, इससे हमें क्या पता चलता है, चलिए समझ लेते हैं। दोस्तों, अगर PCR Open Interest की वैल्यू एक या उसके आसपास है तो इसका मतलब यह है कि मार्केट अभी साइडवेज ट्रेंड में है। अगर PCR Open Interest की वैल्यू एक से एक दशमलव सात तक है तो इसका मतलब है कि मार्केट अभी बुलिश ट्रेंड में है। अगर PCR Open Interest की वैल्यू एक दशमलव सात या इससे ज्यादा है तो इसका मतलब है कि अभी मार्केट ओवरबॉट हो चुका है। यहाँ से मार्केट में डाउनसाइड रिवर्सल आ सकता है। अगर PCR Open Interest की वैल्यू एक से जीरो दशमलव सात तक है तो इसका मतलब है कि मार्केट अभी बेरिश ट्रेंड में है। अगर PCR Open Interest की वैल्यू जीरो दशमलव सात या इससे कम है तो इसका मतलब है कि मार्केट अभी ओवरसोल्ड हो चुका है। यहाँ से मार्केट में अपसाइड रिवर्सल आ सकता है।
दोस्तों, मुझे लगता है कि अब आपको PCR Open Interest अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब हम समझते हैं कि PCR Volume क्या होता है और इसको देखने से हमें Option Trading में क्या फायदा मिलता है। दोस्तों, जिस तरह PCR Open Interest काम करता है, बिल्कुल ठीक उसी तरह PCR Volume भी काम करता है और दोनों का कैलकुलेशन भी बिल्कुल सेम तरीके से होता है। लेकिन आपके दिमाग में कोई कंफ्यूजन ना रह जाए, इसलिए मैं आपको इसे भी समझा देता हूँ। दोस्तों, PCR Volume का मतलब होता है Put Call Ratio का Volume. PCR Volume की मदद से हमें यह पता चलता है कि मार्केट अभी अप ट्रेंड में है या डाउन ट्रेंड में, या मार्केट ओवरबोट है या ओवरसोल्ड है, या फिर मार्केट साइडवेज है। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि PCR Volume का कैलकुलेशन फॉर्मूला क्या होता है। दोस्तों, PCR Volume की वैल्यू निकालने के लिए आपको ऑप्शन चेन में से total put volume divided by total call volume और जो वैल्यू आपके सामने आएगी वो होगी PCR Volume की करंट वैल्यू। तो चलिए अब ऑप्शन चेन में हम कॉल और पुट ऑप्शंस की टोटल वॉल्यूम की वैल्यू से PCR Volume की वैल्यू निकाल कर देखते हैं। तो जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं कि पुट साइड में टोटल वॉल्यूम अड़तालीस लाख अट्ठाईस हजार दो सौ नब्बे है और कॉल साइड में टोटल वॉल्यूम उनपचास लाख छत्तीस हजार आठ सौ चौहत्तर है। तो अब हम टोटल पुट वॉल्यूम जो है अड़तालीस लाख अट्ठाईस हजार दो सौ नब्बे divided by total call volume जो है उनपचास लाख छत्तीस हजार आठ सौ चौहत्तर, तो हमारे सामने इसकी वैल्यू निकल कर आती है 0.97। दोस्तों, ध्यान रहे कि PCR Volume की यह वैल्यू लगातार बदलती रहती है और हमें इस तरह इसका कैलकुलेशन करने की भी कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यह आजकल हमारे ट्रेडिंग ऐप में ऑटोमेटिक ही हो जाती है। मैंने तो बस आपको समझाने के लिए यहाँ पर यह कैलकुलेशन करके दिखाया है। तो अब जो PCR Volume की ये जो वैल्यू निकल कर आई है, इससे हमें क्या पता चलता है, चलिए समझ लेते हैं। दोस्तों, अगर PCR Volume की वैल्यू एक या उसके आसपास है तो इसका मतलब यह है कि मार्केट अभी साइडवेज ट्रेंड में है। अगर PCR Volume की वैल्यू एक से 1.7 तक है तो इसका मतलब है कि मार्केट अभी बुलिश ट्रेंड में है। अगर PCR Volume की वैल्यू 1.7 या इससे ज्यादा है तो इसका मतलब है कि अभी मार्केट ओवरबॉट हो चुका है। यहाँ से मार्केट में डाउनसाइड रिवर्सल आ सकता है। अगर PCR Volume की वैल्यू 1 से 0.7 तक है तो इसका मतलब है कि मार्केट अभी बेरिश ट्रेंड में है। अगर PCR Volume की वैल्यू 0.7 या इससे कम है तो इसका मतलब है कि मार्केट अभी ओवरसोल्ड हो चुका है। यहाँ से मार्केट में अपसाइड रिवर्सल आ सकता है। दोस्तों, मुझे लगता है कि अब आपको PCR Volume अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब आप यहाँ पर इस बात को समझिए कि सिर्फ PCR Open Interest और PCR Volume की मदद से आप ट्रेडिंग नहीं कर सकते हैं। इनका यूज आपको किसी स्ट्रेटेजी के साथ करना पड़ता है, तभी आपको अच्छे रिजल्ट मिलते हैं। वो कौन सी स्ट्रेटेजी है जो कि PCR Open Interest और PCR Volume को साथ में लेकर काम करती हैं, इसके विषय में हम option trading strategy में आगे चलकर अच्छे से समझेंगे, ठीक है ना? तो दोस्तों, इस वीडियो में हमने PCR Open Interest और PCR Volume के विषय में जाना। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो से जुड़ा हुआ कोई भी सवाल आपके दिमाग में है तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हो। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक कर दीजिए। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे। गुड बाय, धन्यवाद।